Hi friends, welcome to the game which you enjoy the most. आज हम rum maaro rum के दूसरे एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। आजकल जैसे ही हम गोल्ड का रेट सुनते हैं तो हमें टेंशन सी हो जाती है। वैसे भी आजकल फेस्टिव सीजन चल रहा है और धनतेरस भी आने वाला है, फिर भी हम आपके लिए एक ऐसा गोल्ड लाए हैं जो आपको टेंशन तो बिल्कुल नहीं देगा और मज़ा देगा double।
Today the player of the game is Bacardi Gold Rum. Bacardi की लेगेसी स्टार्ट हुई थी 1862 में क्यूबा से।
बिल्कुल, Bacardi is famous across the globe, पूरी दुनिया में इसने अपनी धूम मचा रखी है अपनी रम के लिए। और Bacardi is was actually founded by Facundo Bacardi. और बकार्डी का जो सिंबल है, यानी कि ये एक बैट जो काफ़ी फेमस है, इसकी भी एक बड़ी प्यारी सी स्टोरी है। एक्चुअली क्यूबा में बैट्स को लकी कंसिडर किया जाता है और जब इन्होंने अपनी पहली डिस्टिलरी सेटअप की थी तो उसमें इनको एक बैट मिला भी था, दिखा भी था, तो इन्हें एक ये गुड लक साइन लगा।
बकार्डी फेमस है अपनी वाइट रम की वजह से, मगर इस गोल्ड ने भी अपनी पूरी धूम मचा रखी है।
एग्जैक्टली, बिल्कुल। और आ, हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि हमने बकार्डी गोल्ड क्यों पहले चुनी, बकार्डी वाइट क्यों नहीं चुनी। उसका एक रीज़न है। उसका रीज़न ये है कि अगर हम एजिंग प्रोसेस के अकॉर्डिंग चलें तो जो सबसे कम एज होती है वो होती है वाइट रम, फिर उससे थोड़ी ज़्यादा एज होती है gold rum, फिर उससे थोड़ी ज़्यादा एज होती है डार्क रम और फिर सो ऑन। तो इसीलिए हमने अभी इसको चुना है क्योंकि लास्ट हमने ऑलरेडी डार्क रम उसमें की थी, ओल्ड मॉन्क की, तो हम डिसेंडिंग ऑर्डर में चल रहे हैं।
हाँ, ओल्ड मॉन्क करी थी।
तो अब हमारे पास आई है गोल्ड और इसके बाद फिर देखते हैं कब आएगी वाइट रम की बारी। gold rum को एज कराया जाता है अराउंड टू इयर्स लाइक अप्रॉक्सीमेटली। ऐसा कहीं कोई स्ट्रिक्ट स्टेटमेंट या लॉ नहीं है स्पेशली इंडिया में, बट हाँ इसकी एजिंग के लिए it is around two years. और इस रम की एक और ख़ास बात है कि इसके अंदर कोई भी आर्टिफिशियल फ्लेवर्स एडेड नहीं है।
नहीं है।
हाँ, आर्टिफिशियल कलर ज़रूर एडेड है बट फ्लेवर बिल्कुल एडेड नहीं है।
तो चलते हैं फिर अब Bottle Overview पे।
बिल्कुल, चलिए। A typical Bacardi style bottle, very simple, elegant, और जैसे कि colour of the rum, it obviously gives you the idea, yes it is the gold rum. और इसके अगर लेबल की बात करें तो आपको दिख रहा है कि लेबल में भी इन्होंने येलोइश टच दिया हुआ है just to go in sync with the gold rum. और जो बकार्डी का सिंबल है यानी कि वो बैट, वो आपको यहाँ पर दिख ही रहा है। सो, अगर आप ध्यान से देखेंगे इस लेबल लेबल पे तो इस पे लिखा हुआ है Carta Oro. Carta means card and oro means gold in Spanish language. So basically this is signifying, obviously it is a gold rum. और इसकी एक और ख़ास बात है, अगर मैं इस बॉटल को आपको दिखाऊं तो यहाँ पर ब्यूटीफुली एम्बॉस्ड है बकार्डी का एक लोगो, जो शायद अगर कैमरा में दिख पा रहा हो तो ये रहा, ठीक है। और अगर हम इस बॉटल की बात करें तो obviously this is made in India. इसके अंदर जो ए बी वी है, अल्कोहल बाय वॉल्यूम है, that is forty two point eight percent. This particular bottle is a three seventy five M L bottle जिसका प्राइस Delhi में थ्री हंड्रेड एंड eighty five rupees है, लेकिन अगर आप इसके फुल के लिए जाएंगे यानी कि सेवन फिफ्टी एम एल के लिए, that is seven hundred and seventy rupees. आप चलते हैं इसकी पोरिंग पर। Let's play the game.
बकार्डी एंटर हुई थी इंडिया में 1998 में।
बिल्कुल। और एक चीज़ और, आते ही इसने धूम तो मचाई थी, उसका रीज़न इसका प्रोडक्ट शायद बाद में हो, वो था इसका एडवर्टीजमेंट। वो सभी को याद होगा कि बकार्डी का एडवर्टीजमेंट पहले भी दिखाया था जब हमने बकार्डी का एक कॉकटेल review किया था, रम रम बेस्ड कॉकटेल, उसमें हमने वो दिखाया भी था।
एक, एक वीडियो में हमने पहले भी
और इस रम की अगर हम इस पर्टिकुलर रम की बात करें तो इसकी खास बात यह है, इसे एज कराया गया है ओक बैरल्स में, and considering it is just around two years old rum, तो इसकी हार्शनेस कम करने के लिए इसे फिल्टर कराया गया है through charcoal as well. So expectation थोड़ी सी बढ़ रही है क्योंकि अगेन uh, इन्होंने कॉलम स्टिल मेथड यूज़ किया है इसको बनाने के लिए। अब चलते हैं हम इसकी नोजिंग पर। जो नोज पे एक पहली चीज़ आ रही है, पता नहीं कैसे, बट अगर किसी ने कभी बादाम रोगन का तेल लगाया हो तो वो जैसे जल गया हो, ठीक है, जलने के बाद उस तेल से अगर जैसे कोई मान लो कि जल गया तेल, तो वैसा ही एसेंस आ रहा है। यानी कि एलमंड्स भी कह सकता था मैं, बट मुझे एग्जैक्टली वही चीज़ याद आई तो मैं आपके साथ वही शेयर कर रहा हूँ। प्लस I would say कि बर्नट कैरमल या बर्नट शुगर आप कह लीजिए, चीनी का जैसे वो कैरमल बनता है और वो थोड़ा एक्स्ट्रा मतलब अगर जल जाए तो
शुगर को बर्न करते हैं तभी कैरेमलाइज्ड हो जाती है ना, तो उसमें फील थोड़ा हल्का सा हार्ड हो जाता है, हार्ड हो जाता है।
हाँ वो आ रहा है, वो आ रही है। बाकी मोलासिस तो आपके हैं, लेकिन नोज़ पे ओवरऑल काफ़ी प्लेजेंट एक्सपीरियंस है। ये नहीं बोलूँगा कोई बहुत ज़्यादा ऑफ पुटिंग है या कुछ ऐसा है, ऐसा कुछ नहीं है। अब हम चलते हैं इसके कलर और टेस्टिंग के लिए फादर साहब के पास।
कलर तो इसका कहने की ज़रूरत ही नहीं है, है ही gold rum, तो नेचुरली कलर भी गोल्ड ही है।
बहुत मुश्किल है बताना, बिल्कुल गोल्ड है, खरा सोना।
बाकी टेस्टिंग कर लेते हैं, देखते हैं क्या इसमें
देखते हैं ये सोना चौबीस कैरेट है या सोलह कैरेट वाला है।
कैरेमल का बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है और रोस्टेड आलमंड्स का भी टेस्ट फील हो रहा है मेरे को।
ओके ओके
और एक चीज़ बताऊं, इनटेक पे हल्की सी स्पाइसीनेस फील हुई है।
हम्म ओके
बाकी देख लेते हैं कि भाई हार्शनेस उतनी है या नहीं है।
ठीक है, क्योंकि अगर हार्शनेस ना मिले तो ये एक काफ़ी अच्छी रम का तरफ जा रही है।
हाँ नहीं, वैसे तो देखो कोई भी ड्रिंक पीते हैं हम, जब जिस टाइम पीते हैं तो धीरे धीरे ही उसका टेस्ट डेवलप होता है। एक या दो सिप में कैलकुलेट करना बहुत इजी काम नहीं है, थोड़ा सा हार्ड लगता है पहला सिप।
बिल्कुल सही करता है, लगता ही है। पहला सिर्फ किसी भी ड्रिंक का आप लें लगेगा, दूसरे तीसरे सब तक आपके जो टेस्ट बड्स हैं और जो टंग है, जो पैलेट है, वो डेवलप कर लेता है, अडेप्ट कर लेता है।
हार्शनेस बिल्कुल भी नहीं है।
ओके ये हम्म
वैनिला का टेस्ट आ रहा है। और एक चीज़ कहूँ, हल्का सा बनाना का फ्लेवर भी मेरे को फील हो रहा है।
हम्म अच्छा, बनाना का भी फ्लेवर आ रहा है।
ओवरऑल बहुत अच्छा एक्सपीरियंस लगा, कोई, कोई हार्शनेस इतनी नहीं है, मतलब अल्कोहल के हिसाब से नीट पी रहा हूँ मैं तो बहुत अच्छा टेस्ट है।
हम्म ठीक है, तो अब जैसे इसका टेस्ट है कि इसमें हल्की सी स्पाइसीनेस है, तो माइनर है, तो ये तो ये नीट पीने लायक है,
स्पाइसीनेस बिल्कुल माइनर है, वो इनटेक पे है, वैसे पैलेट पे आपको फील नहीं होगी। हाँ, मतलब कोई मुश्किल नहीं है ये।
ठीक है। बाकी इसके साथ अगेन जैसे कि आप जानते हैं कि रम जनरली लोग ज़्यादातर पीते हैं पानी या फिर आ, आपका क्या कहते हैं कोक के साथ भी पीते हैं।
वैसे प्रेफर लोग ज़्यादा पानी से ही करते हैं,
पानी के साथ ठीक है, I think काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन, हाँ कॉम्बिनेशन बन सकता है।
उसमें टेस्ट भी अच्छा लगता है ना।
और कंसिडरिंग कि अब सर्दियाँ आ रही हैं और रम का मौसम तो चलेगा ही, हो ही गया ऑलमोस्ट।
स्टार्ट हो ही गया है।
तो अब चलते हैं हम इसकी रेटिंग पर।
रेटिंग इसको मैं 8.2 दूंगा जी।
8.2, तो 8.2 आई थिंक काफ़ी अच्छी रेटिंग है इसके लिए,
हाँ, वो सारा सारी बात उसके टेस्ट पे है।
बिल्कुल।
आप कोई भी ड्रिंक लेते हो उसका टेस्ट अच्छा होना चाहिए।
तो यानी कि ये अगर जैसे ओल्ड मॉन्क फैंस हमारे पूरे नेशन वाइड काफ़ी सारे लोग हैं, ठीक है, और बकार्डी की लोग ज़्यादातर वाइट रम प्रेफर करते हैं, तो ये एक gold rum ऑब्वियसली अच्छा परफॉर्म कर रही है। लेकिन आप ये कह रहे हैं कि ऑब्वियसली जो ओल्ड मॉन्क पीता है वो इसको भी ज़रूर ट्राई करे। It is a हाँ, it is a good choice.
ट्राई करें। हाँ,
Thank you so much for giving us time. Keep loving us and do follow us on Facebook, Instagram and Twitter. Do subscribe to, to the channel. Please press the bell icon. Remember, drinking is not just about the glass but the kala hai.
class पीना भी एक।
Till then, cheers.
Till then cheers.
I'm colder, you getting nothing, Joker.
Get down.